तो जमुक्षमीर में अब डूमिसाल सर्टिफिकेट बनना शुरू हो गया है चाहें आप आफ लाइन डूमिसाल के लिए अपलाई करेए चाहें आप आनलाइन डूमिसाल सर्टिफिकेट के लिए अपलाई करेए तो आनलाइन डूमिसाल सर्टिफिकेट जो जमुक्षमीर मे आपको क्या करना है आपको जाना है jk.gov.ing आपके सामने कुछ एसी स्क्रीन कुलेगी वहाँ पर जाके आपको खुद को पहले रिजिस्टर करेंगे तो आप देख रहे हैं कि एक न्यू पेज़ को लेगा वहाँ पर आपको तकरीबन सारी इंस्ट्रक्शन मिलेंगी तो आप जैसे ही इसे पिश को आप सारी इंस्ट्रक्शन पढ़ लेगे तो इसे आप कैंसल करेंगे तो उसके बाद आपको दिखे का कि सारा जो एक फार मैं वहाँ आपकी स्क्रींग प्या जाएगा उस फार में आपको अपनी सारी जो डिटेल है वह देनी है आपको अपना नाम अ उसके बाद अगर आपका अड्रेस चेंज है तो आपको अपने पर्मेंट अड्रेस पे भी जो सारे जो वाक्सित हैं वो फिल करने पड़ेंगे उसके बाद आपको अपनी आगे की अडिशनल इटेल देनी है जिसमें आपको अपना मॉबाइल नमबर और अपनी जो इमेल है जा नहीं तो आप यहां पर चेक करेंगे कि जा जिया पर जाने के बाद आप अपना सारा फांड देख पाएंगे उसके बाद करके आपकी स्क्रींग पर आपका जो आपकी जो लागिन आडिया पासवर आपको आजाए का आप चाहें तो यह निटेल कहीं लिखते हैं और अगर आप चाहें तो इसे प्रिंट करके जहां फिर इसका पीडिया पी से पर रज़ते हैं तो उसके बाद आपको यह नोड करना है तो पापिस आपको बैपोर्टल पर जाना पड़ेगा जेके डाट जो भी डाट इन पे और वहां पे सर्विसिस पर स्लेक्ट करके आपको लॉगिन करना है अपनी जूजर आइड और अपने पासवर्ड के साथ तो जैसे ही आप अपने जूजरने मोर पासवर्ड के साथ लॉगिन करेंगे तो आप देखेंगे की बैप पोर्टल आपसे न्यू पासवर्ड रखने की डिमार कर रहा है तो उसके बार आपको अपना अप्र जो यहाँ वांगाई बाग्स कर दिए फडिक्रव सरी अप्लिकीटटेट भाग्स के डिए एक नियू फार्म यहां पर निक्जेगा उस अपनी प्रत्र डिटेल जालनी है जैसे अपना मजड़ नाला है अपना जो ढ्राप्स्टे बाग्सिज ए फिल नहीं हो तो रहा तो यहां पर आपको अपनी जो एयर है कितने सालों साव जो मुक्षमीर में वह आपको लिखना है और फिर यहां पर आएगा कि क्या आप आपके पास किसी और राज्ये जार्य जूरें टैटरी का डूमिसाल है वहां प्याप आप लिखेंगे और अगर अगर आपके पस PRC है क्यासे मेरे पास PRC है तो मैं यहां पर PRC के तो मैं यहां पर PRC क्लिक रहूंगा आपको कुछ और करने की जूरत नहीं है बस आपको अपने PRC की फोटो कापी जहां पर अपर अपलोड करनी है और आपको धियान रखना है कि जो अपलोड के लिए जो फाइल होगी वो दोस् सम्मिते क्लिक करते ही आपका एक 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 रेस्टरेशन नंबर जो कि आपका application नंबर है गपलीकेश्इल के लिए वो की screen यहा जाएगा जरी की screen पे cap करिकेश्यन नंबर है जो की application नंबर है डोमीसायल का तो यहां पर जे जो फार्म हैं आपका शच्च प्रेंव करके कर क अगर आप अग्राइब आपको अपने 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 पर यहांगे अपनी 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 डालेंगे और सब्मित करेंगे तो आप देखेंगे कि यह आपका जो application status है वो आज आ गया होगा 15 दिन के अंदर ही domicile certificate आपको online mode से ही मिल जाएगा अगर आपका जो PRC है वो original है जो आपने जो detail दी है वो सारी detail सही है तो 15 दिन के अंदर आपको अपना domicile मिल जाएगा जो की काफी असान है पांच मिनिट में आप अपना domicile certificate अप्लाई कर सकते हैं तो यह काफी अच्छा जमुश्मिर गवर्मेंट ने अब जो online domicile है वो बनाना शुरू किया है इससे लोगों को काफी जो मरद में लेगी तो यह आप मेरे साथ देख रहेते कि kis के पांच मिनिट में अप्लाई होगा तो आप अब असानी से अपना domicile certificate अप्लाई कर सच्छाथे हैं जाहें आपको अपना domicile अपना domicile अपना प्रिवार का पनाना है अपने बच्चों का बना रहा है तो आप पुल पांच मिनिट में ही डोमिसाल सेटिफिकेट अब अपलाई कर पाएंगे